स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूं हमारी क्लास 12th English की फ्लेमिंगो बुक की पोएट्री की सभी पोएम्स के इंपॉर्टेंट Extract. जय स्टूडेंट्स, आज हम सिर्फ एक ही वीडियो में सभी इंपॉर्टेंट Extract को समझने वाले हैं, क्योंकि जो हमारे एग्जाम में Extract आएंगे वही Extract आज मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्टार्टिंग लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखो, सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि हमारी क्लास 12th English में जो एक Extract आएगा वो 3 नंबर का आएगा और तीनों ही क्वेश्चंस एमसीक्यूज रहेंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। इनमें से एक क्वेश्चन तो आपका पोम का नेम या पोइट का नेम पूछा जाता है, ने-, नेम ऑफ द पोइट या फिर नेम ऑफ द पोम। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले काम आपको ये करना है, सभी पोइट्स और सभी पोम्स के नेम लर्न करना है। अब नेम लर्न कैसे करना है उसके लिए भी मैंने आपके लिए एक ट्रिक बनाई है, आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ, उस ट्रिक को आप नोट कर लीजिएगा और आप उसको लर्न कर लीजिएगा। ट्रिक क्या है, देखो, कमला दास को है अपनी माँ का दुख, कमला दास को है अपनी माँ का दुख, पाब्लो नरूदा करते हैं सबको चुप, पाब्लो नरूदा करते हैं सबको चुप, जॉन कीट्स करते हैं सुंदरता की बात, जॉन कीट्स करते हैं सुंदरता की बात, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने खोली है रोड के किनारे शॉप, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने खोली है रोड के किनारे शॉप, एड्रियन रिच को लगता है आंट जेनिफर के टाइगर से डर, कविता खत्म हुई, अब सब बच्चे जाओ घर, लेकिन आप अभी मत जाना, आप अभी यहीं पे रुके रहना, ठीक है। अब देखो इस पोम की इन, इन लाइंस को आप लर्न करते हैं तो देखो मैंने क्या कहा, कमला दास को अपनी माँ का दुख, तो कमला दास इसमें यहाँ पे कौन है, पोएटेस है। माँ का दुख, तो बच्चों माँ से क्या याद आएगा, my mother at 66। Pablo Neruda करते सब चुप, कीपिंग क्वाइट, चुप हो जाओ, मतलब कीप क्वाइट, तो कीपिंग क्वाइट, तो पाब्लो नरूदा क्या करते हैं, सबको चुप करते हैं, क्या बोलते हैं, कीपिंग क्वाइट, तो चुप हो जाओ। जॉन कीट्स करते हैं सुंदरता, आई थिंक ऑफ ब्यूटी, यानी कि सुंदरता वाली बात, ठीक है, आई थिंक ऑफ ब्यूटी मतलब कोई सुंदर वस्तु के लिए बात करते हैं। रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने खोली रोड के किनारे शॉप, मतलब रोड साइड स्टैंड आपको याद आएगा। एड्रियन रिच यानी पोइट है किसकी, a roadside stand, तो Adrienne Rich, sorry Aunt Jennifer tiger, Adrienne Rich को लगता है आंट जेनिफर के टाइगर से डर, ठीक है, ये आप लर्न कर लेना। फिलहाल ये पोम देखिए, Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me, those open-mouthed, her face ashen like that, of course, and realizing. ठीक है, इन लाइन को आप अच्छे तरीके से पढ़ लेना, ठीक है, और पढ़ के आपको याद आना चाहिए कि ये कौन सी पोम से ली गई है, poem first my mother at 66 से ली गई है, ठीक है। अब इनको पढ़ना और पढ़ने के बाद आप क्वेश्चन के देख के आंसर को समझना। देखो, which of these best applies to given extract, जो Extract है इस Extract में क्या कोई कन्वर्सेशन चल रहा है, कोई एडवाइस दी जा रही है, रिकलेक्शन यानी पुरानी यादों को ताज़ा किया जा रहा है, कोई आर्गुमेंट चल रही है। तो बच्चों यहाँ पे रिकलेक्शन चल रहा है, ओल्ड मेमोरी को रिकॉल किया जा रहा है, पुरानी बातों को ताज़ा किया जा रहा है, रिकलेक्शन राइट आंसर है।
आते हैं question number second, which of these literary device has been used in the line her face ashen like that of corpse. तो यहाँ पे कौन सा लिटरेरी डिवाइस यूज किया गया है? Her face ashen like that corpse, यानी माँ के फेस को किसकी तरह दिखाया है? कॉप्स की तरह दिखाया है। तो बच्चों इस बात को आप नोट कर लीजिए कि जब आपकी लाइन में लाइक या एज वर्ड आ जाए, यानी टू थिंग्स का कंपेयर किया जाए, टू थिंग्स का कंपैरिजन किया जाए लाइक या एज से, तो हम जो हमारा फिगर ऑफ स्पीच होता है वो होता है सिमिले। कौन सा होता है? सिमिले। सिमिले राइट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे लाइक अगर आया है तो यहाँ पे आप इसको सिमिले यूज करेंगे। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। Which of these is the tone of the poet in the given extract. इस Extract में पोएट की टोन क्या है? क्या वो हैप्पी है, रोमांटिक है? नहीं, हैप्पी तो बिल्कुल भी नहीं थी, रोमांटिक। ग्लूमी एंड फियरफुल है, हाँ बिल्कुल ग्लूमी मतलब दुखी थी, डरी हुई थी। चीयरफुल थी, नहीं भाई चीयरफुल क्यों होगी। गुस्सा थी क्या है? गुस्सा भी नहीं थी। तो ग्लूमी एंड फियरफुल, ग्लूमी मतलब होता है आ, मतलब दुखी होना, फियरफुल मतलब कि डरी हुई होना, तो वो उसको अपनी माँ का दुख था, है ना, डरी हुई थी कहीं उसकी माँ की डेथ ना हो जाए, उनसे सेपरेट ना हो जाए। राइट आंसर भी है। Question number four, which of these figure of speech has been used in the line the young trees sprinting में कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज की गई? देखो यंग ट्रीज को क्या बताया गया? स्प्रिंटिंग। स्प्रिंटिंग मतलब होता है फास्ट रनिंग। क्या होता है? Fast running. तो एक्चुअल में ट्रीज रनिंग नहीं कर रहे थे, ऐसा बताया गया है, उनको दौड़ता हुआ बताया गया है। तो यहाँ पे किसी की तरह दिखाया जाए लिविंग थिंग को, मतलब नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग की तरह बताया जाए, तो ये होता है पर्सोनिफिकेशन, यानी मानवीकरण। तो पर्सोनिफिकेशन राइट आंसर होगा, क्योंकि ट्रीज को यहाँ पे लिविंग थिंग की तरह बताया गया है। राइट आंसर ए है। Find out the word from the extract that means dead body. Dead body का मतलब आपको बताना है, तो Extract में आया है, मैं आपको दिखाता हूँ, कॉप्स, ये राइट आंसर होगा। तो आपको आंसर में लिखना है कॉप्स मतलब होता है डेड बॉडी। ठीक है बच्चों, ये पहली पॉम हमने समझ ली है। अब आते हैं Extract नंबर टू, इसी पॉम का है बट आफ्टर एयरपोर्ट। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन को देखो और आंसर समझो। Why did the poet look at her mother again? Why did the poet look at her mother again? कि पोइट ने अपनी माँ को दोबारा क्यों देखा? To see if she was sleeping, नहीं ऐसा भी नहीं था, सो तो ही रही थी। To check if she was well, no. To bid her goodbye, to say something to her. Right answer C आएगा, to bid her goodbye, यानी कि उससे अलविदा लेने के लिए, विदाई लेने के लिए, यहाँ पे राइट आंसर आएगा C. Which of these has the poet compare mother's face? Mother के फेस को किससे कंपेयर किए गए हैं? चलो देख लेते हैं ऊपर।
लेट विंटर्स मून से कंपेयर किया गया है। किससे? लेट विंटर्स मून से। तो कहाँ पे राइट आंसर बी है, लेट विंटर्स मून से कंपेयर करा है ना, ठीक है। Which of these was the reason of mother's pale face? Mother के उतरे हुए चेहरे का, पीले और फीके पड़े हुए चेहरे का कारण क्या था? मदर्स की ओल्ड एज थी, mother's depleting energy, mother's illness, नहीं। राइट आंसर आएगा D, both A and B. बूढ़ी भी हो गई थी और उनकी एनर्जी लेस हो गई थी, ठीक है, डी राइट आंसर है। पोइट्स का चाइल्डहुड फियर क्या था? What was the poet's childhood fear? Mother's की इलनेस थी, मदर्स ग्रोइंग ओल्ड, नहीं भाई बचपन में बीमारी कोई मतलब नहीं था, एज ही नहीं था। सी राइट आंसर है लूजिंग हर मदर फॉर एवर। ये पोइट का बचपन का डर था अपनी माँ से बिछड़ने का, माँ को खोने का हमेशा के लिए। सी राइट आंसर है। Why did the poet say see you soon अम्मा? पोइट ने सी यू सून अम्मा क्यों कहा? B, being hopeful to meet mother again, मतलब कि ये उसके अंदर एक आशा थी, वो ऑप्टिमिस्टिक थी, आशावादी थी कि दोबारा अपनी माँ से मिले, इसलिए उसने कहा सी यू सून अम्मा, जल्दी मिलेंगे। Why did the poet smile again? दोबारा मुस्कुराहट को करी, स्माइल करने का नाटक कर रही थी और अपने अंदर के डर को छुपा रही थी। राइट आंसर आएगा D, A and B, D right answer, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम सेकंड पोम पे। Now we will count to 12, Pablo Neruda वाली पोम है, keeping quiet, ठीक है। The poem from which has the above text been taken, किससे लिया गया है? जहां पे देखो काउंट वाली बात चल रही है तो राइट आंसर क्या आएगा? Keeping quiet, C right answer है। Who is the poet, इसके कौन है? keeping quiet, पाब्लो नेरूदा करते हैं सबको चुप, कीप क्वाइट, चुप हो जाओ, सी राइट आंसर है। What is the poet want to others, poet क्या चाहता है दूसरों से? कीप क्वाइट, इंट्रोस्पेक्ट, चुप होना और इंट्रोस्पेक्ट करना चाहता है। राइट आंसर इसका ए है, ठीक है। Why should we keep quiet according to poet, poet के अकॉर्डिंग हमें चुप क्यों होना चाहिए? सभी आएगा राइट आंसर। भाई इससे हमें शांति मिलेगी, सुकून मिलेगा, भाईचारा पैदा होगा, साइलेंस मिलेगा, सब रहेगा, तो राइट आंसर आएगा हमारा डी। फोर्थ वाले को मत करिए, इसके बाद इसको भी छोड़ दीजिए। अ थिंग ऑफ ब्यूटी, इस पे आ जाइए, the little old house, a road side stand, name the poem and the poet. तो पोम के नेम और पोइट का नेम बताना है। तो पोम कौन सी है? a roadside stand, आप यहाँ पे लिख देना a roadside stand. क्या लिखोगे? a roadside stand, ये पोम का नाम आ गया। वो पोइट कौन है? रॉबर्ट फ्रोस्ट है। कौन है बच्चों? रॉबर्ट फ्रोस्ट, ये पोइट लिख देना, ठीक है। What do the flowers of the cities in road side stand refer? इसका राइट आंसर आएगा सिटी पीपल के लिए use. What is the road side stand in the poem? Road side stand क्या है? A shed outside road old house, C right answer है।
ठीक है, इसके बाद इसको छोड़ दो, सिर्फ इंपॉर्टेंट करवा रहा हूं मैं आपको। आ जाइए ये वाला आंट जेनिफर टाइगर्स वाला। The above extract has been taken, किससे लिए गए? आंट जेनिफर टाइगर से लिए गए। देखो आंट आया है ना, टाइगर भी आया है, तो आंट जेनिफर के टाइगर बी राइट आंसर है। Who will go on prancing, अकड़ के कौन चलते हैं भाई? टाइगर चलते हैं। द वर्ड टेरिफाइड किसके लिए यूज हुआ है? टेरिफाइड का मीनिंग पूछा है, तो टेरिफाइड का मीनिंग मतलब क्या होता है? फ्राइटन, डरा हुआ होना। इसी का second extract, the poem Aunt Jennifer Tiger किसके द्वारा लिखी गई है? एड्रीना रिच को लगता है आंट जेनिफर के टाइगर सी। अब वर्ल्ड ऑफ ग्रीन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है forest. Who do not fear of man, man से कोई नहीं डरता भाई, टाइगर नहीं डरते। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट Extract मैंने आपको एक्सप्लेन करा दिए। ये हमारी सभी पोएट्री के जो पांच हमारी पोएम्स हैं उन सभी के मैंने Extract इंपॉर्टेंट एक्सप्लेन करा दिए। अब इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, थोड़ा बहुत चेंज करके नए वर्ड नए सेंटेंस डाल सकते हैं, लेकिन लेवल यही रहने वाला है। पॉसिबिलिटी है कि इनमें से क्वेश्चन पूछे जाए, बस इनको अच्छे तरीके से समझना। तो बच्चों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सारे दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thanks for watching.